KuCoin ने कल ट्वीट किया था that KuCoin India का पहला FIU compliant global exchange बन चुका है एंड मैंने भी आप लोगों के साथ ट्विटर के ऊपर इस न्यूज़ को इमीडिएटली यहाँ पर शेयर किया था। आई होप आप लोगों ने ये न्यूज़ यहाँ पर देखी होगी। तो क्या है इस न्यूज़ का मतलब, क्या KuCoin अब हम यूज़ कर सकते हैं पहले की तरह ही एंड हमें टैक्स नहीं देना पड़ेगा, या फिर KuCoin भी इंडियन एक्सचेंज की तरह ही यहाँ पर काम करेगा एंड हर ट्रांजेक्शन पर हमें one percent T D S and thirty percent का टैक्स जो है वो यहाँ पर देना पड़ेगा। इन्हीं डाउट्स को आज मैं इस वीडियो के अंदर क्लियर करने वाली हूँ। सो, सबसे पहले FIU के अंडर कंप्लाई करने का क्या मतलब है इसको यहाँ पर समझते हैं। सो, FIU यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर एक नेशनल एजेंसी है जिसका काम है money laundering को प्रिवेंट करना एंड इससे रिलेटेड सभी डेटा एंड इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना। यानी India के अंदर कोई भी यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन है, कोई भी कंपनी है और वो फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, चाहे वो India की कंपनी हो या फिर फॉरेन की कंपनी हो, उसे FIU के अंडर रजिस्टर करना पड़ेगा। FIU comply करने का मतलब यहाँ पर यह भी होता है कि अगर FIU को शक होता है money laundering का, तो वो यूज़र का जो डेटा है वो यहाँ पर मांगता है डिमांड होने पर, एंड उन्हें यूज़र का जो डेटा है वो यहाँ पर शेयर करना पड़ेगा। और ये यहाँ पर वो चेक करते हैं कि कहीं वो जो यूज़र है वो किसी भी तरीके की money laundering केस के अंदर यहाँ पर इन्वॉल्व तो नहीं है। अब यहाँ पर FIU की कुछ चेकलिस्ट है जिसको पूरा करना मस्ट है FIU के साथ कंप्लाई करने के लिए। अब ये चेकलिस्ट मैं आप लोगों के साथ इसलिए यहाँ पर शेयर कर रही हूँ ताकि आपको एक इंसाइट मिल सके कि ये जो KuCoin ने यहाँ पर FIU के साथ कंप्लाइन किया है तो इन्होंने क्या क्या डेटा जो है वो यहाँ पर शेयर किया है। सो, यहाँ पर रिक्वायरमेंट जो है वो कुछ इस तरीके से तरीके से यहाँ पर रहती है FIU की कि a description of the foreign exchanges services यहाँ पर देना पड़ता है, यानी कि वो यहाँ पर क्या सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं ये चीज़ उनको यहाँ पर चली गई है। जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर शेयर की है KuCoin ने वो है details on corporate structure and beneficial ownership. अब इनकी कंपनी का क्या यहाँ पर स्ट्रक्चर है एंड सोल ओनरशिप किसके पास है, इस चीज़ का जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर शेयर किया गया है। Incorporation documents and past filing यानी कि कंपनी रजिस्ट्रेशन के जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पर शेयर किए गए हैं एंड कंपनी की financial documents and last agreement with any partner involve वो यहाँ पर शेयर किया गया है। तो अब क्योंकि KuCoin ने यहाँ पर FIU के साथ कंप्लाइंट ऑलरेडी कर लिया है, that means कि KuCoin ने ये सारी जो डिटेल्स हैं वो ऑलरेडी यहाँ पर शेयर कर चुका है। एंड इस चेकलिस्ट में कहीं पर भी देखें तो ये मेंशन नहीं किया गया है कि यूज़र जो डेटा है वो यहाँ पर शेयर किया है एज ऑफ now. अब जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ लोगों ने यूज़र इंफॉर्मेशन शेयर करने पर KuCoin से यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर पूछा था। तो यहाँ पर इन्होंने ये पूछा है कि क्या आप गवर्नमेंट के साथ यूज़र डेटा शेयर करने वाले हैं। इस पर KUCOIN ने डिप्लोमेटिक आंसर जो है वो यहाँ पर दिया है एंड ये बोला है कि यूज़र डेटा सेफ है एंड केवल इंटेंडेड पर्पस के लिए ही यहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो अब इनके इंटेंडेड पर्पस क्या है, यानी कि उद्देश्य क्या है, वो यही जान सकते हैं। बाकी बात करें तो FIU से कंप्लायंस का मतलब है कि एक्सचेंज किसी भी तरीके की जो money laundering एक्टिविटी है उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है, यानी उन्हें ग्रीन सिग्नल जो है वो यहाँ पर मिल चुका है एंड आप ये एक्सचेंज यूज़ करने पर किसी भी तरह का जो लॉ है वो यहाँ पर नहीं तोड़ रहे हो। बाकी इसके अलावा बात करें तो FIU compliance and tax दोनों ही कम्प्लीटली डिफरेंट मैटर है एंड फिलहाल टैक्स डिडक्शन पर KUCOIN ने ऑफिशियल अनाउंसमेंट का वेट करने के लिए यहाँ पर बोला है एंड यहाँ पर भी अगेन कुछ भी क्लियर जो है वो नहीं बताया है। नेक्स्ट स्टेप फॉरवर्ड KUCOIN को GST के अंदर रजिस्टर जो है वो यहाँ पर करना पड़ेगा, जिसके बाद ही वो इंडियन एक्सचेंजेस की तरह आपसे जो 30% का टैक्स है एंड 1% का जो टीडीएस है वो यहाँ पर कलेक्ट कर पाएंगे, जो कि हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि KUCOIN इसके लिए ऑलरेडी प्रोसेस में होगा एंड बहुत ही जल्दी इन्हें ये जो GST लाइसेंस है वो यहाँ पर लेना पड़ेगा। अब बात करें यहाँ पर एक चीज़ तो कम्प्लीटली क्लियर हो गई है कि फॉरेन एक्सचेंजेस जो हैं वो India में काम कर सकते हैं एंड KUCOIN के बाद काफ़ी पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है कि बाकी के जो एक्सचेंजेस हैं वो भी यहाँ पर धीरे धीरे करके जो है वो FIU के साथ कंप्लाइन करेंगे, जैसे कि बाइनेंस का सभी को यहाँ पर वेट है। तो let's see कि क्या होता है। बाकी आपकी ओपिनियन क्या है इस पूरे सिनेरियो को लेकर के, let me know in the comment section. Video पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye bye.